Myra Fashion, Swami Complex and Vega Mall, Ajmer.
नमस्कार, मैं सुशील पाल और mttv India पर आज बात उस अंतर्राष्ट्रीय खबर की जिसके कारण आपकी जेब पर बड़ा असर पड़ने वाला है। अमेरिका और ईरान के बीच तनाव बढ़ा हुआ है क्योंकि अमेरिका ने इराक की राजधानी बगदाद में स्थित अमेरिकी दूतावास पर हुए हमले के बाद बहुत सख्त कार्रवाई की है। अमेरिकी सेना ने ईरान के जनरल कासिम सुलेमानी को मार गिराया है और सुलेमानी के मारे गिराए जाने के बाद ईरान और अमेरिका के बीच तनाव जो है वो काफी बढ़ गया है और अब इस तनाव के चपेट में मंदी की मार झेल रहा हिंदुस्तान भी आ गया है क्योंकि भारत मध्य पूर्वी एशिया पर बहुत ज्यादा निर्भर है और यदि इस क्षेत्र में तनाव बढ़ता है तो भारत के व्यापार के साथ तेल आयात भी प्रभावित होगा और इसी की वजह से आपने आज ही देखा होगा कि तेल की कीमतों में बढ़ोतरी हो गई है। लेकिन इस तनाव का असर सिर्फ इतना ही नहीं रहेगा, इसका असर आपकी जेब पर और भी पड़ेगा। हमको मिली सरकारी आंकड़ों के जो जानकारी है उसके मुताबिक भारत ने पिछले वित्त वर्ष में अपनी जरूरत के लिए चौरासी प्रतिशत कच्चा तेल ईरान से आयात किया था और इस प्रकार कुल आयात तेल के हर तीन में से दो बैरल तेल ईरान से आयात होता है। अगर अमेरिका और ईरान के बीच तनाव इसी तरह बरकरार रहता है तो इसका सीधा असर तेल के दामों पर और पड़ेगा, यानी कि तेल की कीमतों में और इजाफा होगा। और अगर अमेरिका और ईरान का तनाव युद्ध का रूप धारण कर लेता है तो तेल के दामों में अप्रत्याशित बढ़त होने की आशंका है। इससे उपभोक्ता वस्तुओं की कीमत बढ़ने और देश की भारी घाटे के बढ़ने की भी संभावना हो जाएगी। इसका परिणाम यह होगा कि देश की आर्थिक विकास की रफ्तार और धीमी हो सकती है और अर्थव्यवस्था पर इसका खासा असर देखने को मिल सकता है। इसके साथ ही यदि अमेरिका और ईरान के बीच तनाव जारी रहता है तो तेल की कीमतों में और बढ़ोतरी होगी और इसका परिणाम यह होगा कि भारत को तेल के लिए ज्यादा रकम चुकानी होगी, जिससे सरकार का वित्तीय घाटा और बढ़ सकता है। वहीं अगर अमेरिकी प्रतिबंधों के कारण भारत पहले ही ईरानी बैरल का विकल्प ढूंढने के लिए संघर्ष कर रहा है और ऐसे में अगर दोनों देशों के बीच तनाव बढ़ता है तो इसका सीधा असर भारत की अर्थव्यवस्था पर पड़ना तय है। सरकारी आंकड़ों के अनुसार तो भारत ने मार्च में खत्म हुए वित्त वर्ष में लगभग दस प्रतिशत तेल खाड़ी देशों से आयात किया है। जब ईरान ने अमेरिकी ड्रोन मार गिराए और ईरान की खाड़ी के पास टैंकरों पर हुए हमलों से दोनों मुल्कों के बीच तनाव चरम पर पहुंच गया था, जिसके चलते जून के मध्य में ब्रेंट क्रूड की कीमतें जो है वो काफी कम थी, लेकिन वर्तमान में इसकी कीमतों में आठ प्रतिशत तक उछाल देखने को मिल रहा है। वर्तमान में भारत के पास आपातकाल की स्थिति में प्रयोग करने के लिए रिजर्व के तौर पर केवल तीन दशमलव इक्यानवे करोड़ बैरल तेल मौजूद है, जो सिर्फ नौ दशमलव पांच दिन ही चल सकता है। और अगर इसकी तुलना अन्य देशों से करें तो पता चलता है कि चीन के पास लगभग 55 करोड़ बैरल के भंडार होने का अनुमान है, जबकि अमेरिका के पास 64.5 करोड़ बैरल तेल मौजूद है। और अब अगर देश में तेल की कमी होती है तो इसका सीधा असर देश के हर नागरिक पर होगा। तेल की कमी होने से इसकी मौजूदा कीमतों में बढ़ोतरी होगी, जिसका परिणाम यह होगा कि उपभोक्ता वस्तुओं की कीमतें भी तेजी से बढ़ेगी, जिसके चलते देश में महंगाई बढ़ जाएगी और इसका सीधा असर आपकी रसोई के साथ-साथ ट्रांसपोर्टेशन पर भी पड़ेगा। हालांकि कुछ समय तक एशिया की सबसे तेज रफ्तार से बढ़ने वाली भारत की अर्थव्यवस्था में पिछले तीन महीने में कमी देखी गई है। वहीं देश में महंगाई दर भी बढ़ रही है। देश बेरोजगारी के बढ़ते स्तर से जूझ रहा है और देश के बैंकिंग सिस्टम की समस्याएं भी सामने आ रही हैं। ऐसे में तेल की कमी से महंगाई और बढ़ सकती है। ये सब यही नहीं रुकेगा। इसके साथ ही अमेरिका और ईरान के बीच बढ़ते तनाव के बीच भारत विमान कंपनियां अब ईरानी हवाई क्षेत्र के इस्तेमाल से बचने के लिए अपनी उड़ानों का रास्ता बदल सकती है। इसके पहले भी जून 2019 में भारत के directorate general of civil aviation ने ईरान के ऊपर से उड़ान न बढ़ने का फरमान जारी किया था, जिसका सीधा असर किराए पर पड़ता है। इसके साथ ही भारत के लिए चाबहार पोर्ट बचाने की चुनौती भी है। भारत ने ईरान के चाबहार पोर्ट में करोड़ डॉलर का निवेश कर रखा है और भारत की कोशिश है कि ईरान के रास्ते अफगानिस्तान तक सीधा संपर्क स्थापित किया जा सके। इसके लिए भारत ईरान से अफगानिस्तान तक सड़क बनाने में मदद कर रहा है। ये चाबहार पोर्ट भारत के लिए बहुत महत्वपूर्ण है। इसके कारण ही भारत अपना माल अफगानिस्तान और ईरान को सीधे भेज पा रहा है। इसके अलावा एक बड़ी बात यह भी है कि चाबहार के कारण भारत अपने माल को रूस, तजाकिस्तान, तुर्कमेनिस्तान, कजाकिस्तान और उज्बेकिस्तान भेज पा रहा है। इससे भारत के व्यापार में लगातार वृद्धि हो रही है और इसी के चलते हथियारों की खरीद के कारण रूस से बढ़ रहे व्यापार घाटे को भी कम करने में भारत को मदद मिल रही है। वहीं दूसरी ओर अगर चीन और पाकिस्तान द्वारा संयुक्त रूप से विकसित हो रहे ग्वादार बंदरगाह के काट के रूप में भी ईरान के चाबहार को देखा जाए तो यह भारत के लिए बड़ी उपलब्धि है कि अमेरिका ने इस बंदरगाह को ईरान पर लगे प्रतिबंधों से मुक्त कर रखा है। भारत ने अफगानिस्तान से ईरान के चाबहार तक सड़क मार्ग का निर्माण भी कराया है, जिससे अफगानिस्तान को समुद्र तक आसानी से पहुंच मिला हुआ है। आपको बता दें कि भारत ने 2002 में चाबहार बंदरगाह के विकास की नींव रखी थी और इसका उद्देश्य अफगानिस्तान और मध्य एशिया के देशों तक सीधी पहुंच मुहैया कराना था, बल्कि अफगानिस्तान को भी पोर्ट का एक्सेस देकर विश्व के साथ व्यापार करने की सुविधा प्रदान करना था, जिससे अफगानिस्तान का पाकिस्तान से निर्भरता खत्म हो जाए। खैर, अब सरकार दोनों देशों के बीच इस समस्या का समाधान करने की कोशिश कर रही है और इसके लिए सैंतालीस दशमलव छह मिलियन बैरल की संयुक्त क्षमता के साथ दो नए भंडार जोड़ने की योजना बना रही है। भारतीय झंडे वाले जहाजों को सुरक्षा प्रदान करने के लिए भारतीय नौसेना ने पिछले सप्ताह ही ईरान की खाड़ी में अपने दो जहाजों को तैनात कर दिया है, जबकि देश के तेल मंत्री सऊदी अरब और ओपेक प्लस गठबंधन के लिए पहुंच गए हैं ताकि यह सुनिश्चित किया जा सके कि वह उचित स्तर पर कच्चे तेल की कीमतों को बनाए रखने के लिए काम कर सके।